Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. UPSC Civil Services Prelims 24 तारीख को, 24 मार्च को जो है फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। आज 21 मार्च हो गई है, तीन दिन का समय है। जिसको भी यूपीएससी सिविल सेवा की परीक्षा में अपीयर होना 2021 वाली, तो आप फॉर्म भर सकते हो। तीन आज मिला के चार दिन का समय शेष है, ठीक है। 94 इसके टेस्ट अभी तक कंप्लीट हो गए थे अपने, और यह है इसका प्रैक्टिस सेट नंबर 95। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। तपेदिक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। देखिए, यूपीएससी की परीक्षा हो, Prelims की, या मुख्य परीक्षा हो, या स्टेट PCS या कोई भी जो साइंस से रिलेटेड प्रश्न आते हैं, उनका एक बार इंग्लिश वर्जन जो है ज़रूर देखना, ठीक है। क्योंकि कुछ जो एक्सप्लेनेशन होती है, जो ट्रांसलेशन होती है, बड़ी क्लिष्ट होती है, हिंदी में समझने में जो है उसको परेशानी होती है। तपेदिक का मतलब टीबी या यक्ष्मा, ठीक है, तीनों एक ही हैं। तो बैक्टीरियल है, ये बैक्टीरिया की तरह होता है, करेक्ट है पहला स्टेटमेंट। यह एक वेक्टर जनित रोग है, वेक्टर जनित नहीं है, गलत है दूसरा। इसकी रोकथाम एवं उपचार दोनों संभव है, बिल्कुल एक और तीन सही है, सी बी है इसका आंसर। तो तपेदिक टीबी या फिर क्षय रोग जो है, ठीक है, बैक्टीरिया, कौन सा बैक्टीरिया, वो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के कारण होता है, जो फेफड़ों को सबसे अधिक प्रभावित करता है। तो पहला वाला करेक्ट हो गया। तपेदिक या टीबी एक संक्रामक रोग है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में खांसने, छींकने या थूकने के दौरान हवा के माध्यम से या फिर संक्रमित सतह से छूने से फैलता है, ठीक है। तो दूसरा वाला गलत है, वेक्टर जनित थोड़ी हुआ। इसकी रोकथाम उपचार दोनों संभव है, तीसरा सही है। प्राय समाचारों में देखे जाने वाली जस्टिस के टी थॉमस एक समिति है, निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जस्टिस के टी थॉमस समिति का संबंध किससे है? बढ़ते प्लास्टिक कचरे की समस्या का निपटान नहीं, पश्चिमी घाट के नाजुक पारिस्थितिक तंत्रों का संरक्षण नहीं, उत्तर भारत की सभी नदियों को गंगा नदी में कैसे जोड़ा जा सकता है, क्या ब्लंडर स्टेटमेंट है। सार्वजनिक संपत्ति के नुकसान की रोकथाम करना, वैसे भी जस्टिस लगा हुआ है, ठीक है, तो बी है इसका आंसर। तो भारत में नुकसान की वसूली हेतु कोई केंद्रीय कानून नहीं है। वर्तमान में दंगाइयों के खिलाफ कार्रवाई करने हेतु सार्वजनिक संपत्ति नुकसान रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी में भी सीमित प्रावधान है, जिसमें दोषियों हेतु कारावास और जुर्माने का प्रावधान तो किया गया है, लेकिन नुकसान की वसूली हेतु कोई प्रावधान नहीं किया गया है। संपत्ति के नुकसान की भरपाई हेतु कानून होने के बावजूद देश में विरोध प्रदर्शनों के दौरान मारपीट, तोड़फोड़ की घटनाएं आम हो गई हैं। वर्ष 2007 में सर्वोच्च न्यायालय ने यानी सुप्रीम कोर्ट ने इस मुद्दे पर संज्ञान लिया तथा कानून में बदलाव हेतु न्यायमूर्ति के टी थॉमस और वरिष्ठ अधिवक्ता फली नरीमन की अध्यक्षता में दो समितियों का गठन किया गया।
ठीक है, बात करें के टी थॉमस समिति की, तो के टी थॉमस समिति ने सार्वजनिक संपत्ति के नुकसान से जुड़े मामलों में आरोप सिद्ध करने की जिम्मेदारी को बदलने की सिफारिश की और न्यायालय को यह अनुमान लगाने का अधिकार देने के लिए कानून में संशोधन किया जाना चाहिए कि अभियुक्त सार्वजनिक संपत्ति को नष्ट करने का दोषी है। ठीक है, तो बी करेक्ट हो जाता है यहाँ पर चार में से। देखिए, दायित्व की स्थिति में बदलाव से संबंधित यह सिद्धांत जो है वो यौन अपराधों तथा इस तरह के अन्य अपराधों पर भी लागू होता है। सामान्यतः जो कानून है यह मानता है कि अभियुक्त तब तक निर्दोष है जब तक कि उसका दोष साबित ना हो जाए। ठीक है, अभियोजन पक्ष उसे साबित नहीं कर देता। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। यह भारत की सबसे कम प्रदूषित नदियों में से एक है। इन चारों में से किसी एक की बात हो रही है। यह विंध्य पर्वत श्रेणी से निकलती है। बनास, काली सिंध, शिप्रा, पार्वती इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। उपर्युक्त कथन निम्नलिखित में से भारत की किस नदी को संदर्भित करते हैं? आप इनसे इसको पकड़ सकते हो, विंध्य पर्वत से निकलती है। ठीक है, इससे तो पकड़ नहीं जाएगी क्योंकि एक से दो यहाँ पर विंध्य पर्वत से निकलती है, तो यहाँ इसकी चंबल की बात हो रही है, ये डी है इसका आंसर। भारत की सबसे कम प्रदूषित नदी है, नदियों में से एक है। तो चंबल रिवर जो है भारत की सबसे कम प्रदूषित नदियों में से एक है। इसका जो उद्गम स्थल है वो है विंध्य पर्वत के उत्तरी ढलान पर स्थित सिंगार चोरी चोटी, ठीक है, मध्य प्रदेश के इंदौर में। यहाँ से लगभग 346 किलोमीटर तक ये मध्य प्रदेश में उत्तर दिशा की ओर बहती हुई राजस्थान में प्रवेश करती है। और जो राजस्थान में प्रवेश कर जाती है तो राजस्थान में इस नदी की कुल लंबाई है 225 किलोमीटर, जो राजस्थान के ये उत्तर पूर्वी दिशा में बहती है। ठीक है, उत्तर प्रदेश में देखें तो उत्तर प्रदेश में चंबल नदी की कुल लंबाई है 32 किलोमीटर लगभग, जो इटावा में जाकर यमुना नदी में मिल जाती है। देखिए, यह एक वर्षा आधारित नदी है जिसका बेसिन विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं और अरावली से घिरा हुआ है। चंबल और इसकी सहायक नदियां उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में बहती हैं। इसकी प्रमुख सहायक नदियां बनास है, काली सिंध है, शिप्रा है और पार्वती है। क्वेश्चन नंबर फोर है, वाहन स्क्रैपिंग नीति है, इससे रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। इस नीति को बीआरओ द्वारा तैयार किया गया है, यानी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इसमें वायु प्रदूषण को कम करने और सड़क सुरक्षा सड़क सुरक्षा सुनिश्चित करने की संकल्पना की गई है। वाहन स्क्रैपिंग नीति। देखिए बीआरओ क्या करेगा, इसमें गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, सड़क परिवहन मंत्रालय है, ठीक है, दूसरा वाला करेक्ट है, पहला वाला इनकरेक्ट है। तो केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री ने लोकसभा में वाहन स्क्रैपिंग, ठीक है, व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी की घोषणा की। गलत है पहला स्टेटमेंट, बीआरओ नहीं है। इस नीति का उद्देश्य है पुराने और ख़राब वाहनों को कम कर इनसे होने वाले वायु प्रदूषकों को कम करना, सड़क और वाहनों की सुरक्षा में सुधार करना। इस नीति के अंतर्गत बीस साल से अधिक पुराने इक्यावन लाख और पंद्रह साल से अधिक पुराने चौंतीस लाख हल्के मोटर व्हीकल को शामिल किया गया है। ठीक है, L M B, L M B का क्या मतलब है? हल्का मोटर व्हीकल। ठीक है, अब के बाद डी एल होगा तो उसमें लिखा होगा एल एम बी, क्योंकि ट्रक चलाने के लिए तो अलग बनता है लाइसेंस। विनियोग विधेयक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। यह सरकार को भारत की संचित निधि से धन की निकासी करने में सक्षम बनाता है। सरकार को विनियोग विधेयक पर राज्यसभा की सिफारिशों को मानना अनिवार्य है। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, पहला वाला करेक्ट है केवल। तो विनियोग विधेयक सरकार को किसी वित्त वर्ष के दौरान व्यय पूर्ति के लिए भारत की संचित निधि से धनराशि निकालने के लिए जो है शक्ति देता है, सक्षम बनाता है। करेक्ट है पहला। राज्यसभा को इस विधेयक, किस विधेयक, विनियोग विधेयक में संशोधन की सिफारिश करने की शक्ति प्राप्त है। हालांकि राज्यसभा की सिफारिशों को स्वीकार करना या अस्वीकार करना लोकसभा का विशेषाधिकार है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। पीलीभीत टाइगर रिजर्व से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। वर्ष 2020 में पीलीभीत टाइगर रिजर्व बीते चार वर्षों में बाघों की संख्या को दो गुना करने के लिए उसने टी एक्स टू अवार्ड जीता था। ऊपरी गंगा के मैदान में तराई आर्क लैंडस्केप के हिस्से का निर्माण करता है पीलीभीत टाइगर रिजर्व। बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, इसी ने जीता था बाघों की संख्या को दोगुना करने के लिए पिछले चार वर्षों में 2020 में। तो पीलीभीत टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश के पीलीभीत और शाहजहांपुर डिस्ट्रिक्ट के बीच स्थित है ये। इसे वर्ष 2014-15 में टाइगर रिजर्व के रूप में मान्यता दी गई थी। वर्ष 2020 में इसने बीते चार वर्षों में, मतलब 2014 से लेकर 18 तक, बाघों की संख्या को दोगुना करने के लिए टी एक्स टू अवार्ड जीता। यह ऊपरी गंगा के मैदान में तराई आर्क लैंडस्केप के हिस्से का निर्माण करता है। इस रिजर्व का जो उत्तरी छोर है वो भारत नेपाल सीमा के पास स्थित है तथा इसका दक्षिणी छोर है शारदा और घाघरा नदी तक विस्तृत। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। बजट अधिनियमन के निम्नलिखित चरणों का सही क्रम में व्यवस्थित करना है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी पहले कर चुकी है कि बजट जब प्रस्तुत किया जाता है तो सबसे पहले क्या-क्या होता है। सबसे पहले प्रस्तुति होगी, एक बार प्रस्तुति हो गई फिर उस पर चर्चा होगी, चर्चा होगी फिर जो चर्चा होने के बाद जो अनुदान होगा उन पर मतदान होगा, वोटिंग होगी, वोटिंग के बाद विनियोग विधेयक पारित होगा और सबसे अंत में होगा वित्त विधेयक का पारित होना। तो अगर तीन किसी में सबसे पहले तो उसको एलिमिनेट कर दो, तीन सबसे लास्ट में होना चाहिए। ठीक है, विनियोग विधेयक के बाद वित्त विधेयक आएगा तो विनियोग विधेयक को एलिमिनेट करो दो को, आराम से इसका आंसर मिलेगा पाँच एक दो तीन।
तो देखिए, बजट संसद में निम्नलिखित छह चरणों से गुजरता है। बजट की प्रस्तुति, उसके बाद सामान्य चर्चा होगी उस पर, विभागीय समितियों द्वारा जांच होगी, ठीक है, फिर क्या होगा, अनुदान मांगों पर मतदान होगा, विनियोग विधेयक पारित करना, फिर वित्त विधेयक पारित होना। चलिए, तो बजट पर चर्चा, देखिए वर्ष 2017 के बाद से बजट की प्रस्तुति की तारीख जो है एक फरवरी तय कर दी गई। सामान्य चर्चा यानी संसद के दोनों सदनों में बजट पर सामान्य चर्चा होती है, विभागीय समितियों द्वारा जांच होती है, अनुदानों की मांगों पर मतदान होता है, वोटिंग होती है। उसके बाद विनियोग विधेयक पारित होता है, यानी भारत की संचित निधि से राशि निकालने के लिए एक विनियोग विधेयक पेश किया जाता है। उसके बाद वित्त विधेयक पारित होगा। आगामी वर्ष के लिए भारत सरकार के वित्त प्रस्तावों को प्रभावी करने हेतु वित्त विधेयक पेश किया जाता है। छः चरण। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। भारत की संचित निधि के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। इसका गठन भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ के तहत किया गया है। इसमें केंद्र सरकार द्वारा प्राप्त सभी प्रकार के कर और गैर कर शामिल हैं। क्या संचित निधि में भारत सरकार के सभी कर और गैर कर भी शामिल हैं? बिल्कुल, अनुच्छेद दो सौ छियासठ में प्रावधान है, दो सौ सड़सठ में प्रावधान है, छियासठ में ही प्रावधान है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हो जाते हैं। सी है इसका आंसर। तो भारत की संचित निधि की स्थापना भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ एक के तहत की गई है। इसमें समाहित क्या क्या है? करों के माध्यम से केंद्र सरकार को सभी राजस्व, केंद्र सरकार को प्राप्त सभी राजस्व तथा सभी गैर कर राजस्व। सभी राजस्व कौन कौन से हो गए? आयकर यानी इनकम टैक्स, केंद्रीय उत्पाद शुल्क, सीमा शुल्क और अन्य प्राप्तियाँ। देखिए, सार्वजनिक अधिसूचना, कोमा ट्रेजरी बिल और विदेशी सरकारों तथा आंतरिक संस्थाओं के माध्यम से केंद्र द्वारा लिए गए सभी ऋण इसमें शामिल होते हैं। और भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक जो है ना, C A G, comptroller and auditor general, इस नीति का लेखा परीक्षण करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना, दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। पर्यावरण में सभी भारी धातुओं का निष्कासन केवल प्राकृतिक स्रोतों द्वारा होता है। पेयजल में पाए जाने वाली जो भारी धातुएं हैं वो मानव शरीर पर लाभकारी प्रभाव डालती हैं। देखिए, लाभकारी कहाँ डालती हैं ये भारी धातुएं? ये तो हानिकारक होती हैं ह्यूमन के लिए, ठीक है, मानव और वनस्पति जीव जंतुओं सबके लिए हानिकारक है। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। पर्यावरण में भारी धातुओं का निष्कासन केवल प्राकृतिक स्रोतों द्वारा होता है। देखिए, प्राकृतिक स्रोत तो नाम मात्र के होते हैं, ठीक है, प्रदूषण करने के लिए, और पृथ्वी अपना पुनर्भरण जो भी करती है छुटपुट उसको खुद ही कर लेती है। लेकिन आप लोग जो हैं, मतलब हम आप लोग जो हैं, ये सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हैं प्रकृति को, यानी मानव निर्मित होगा। गलत है पहला वाला स्टेटमेंट भी, दूसरा भी गलत है, तो कोई भी सही नहीं है, डी है इसका आंसर।
तो भारी धातु शब्द किसी भी धात्विक रसायन तत्व को संदर्भित करता है, ठीक है, जिसका अपेक्षाकृत उच्च घनत्व सांद्रता के साथ विषाक्त या जहरीली होती है। भारी धातुओं के उदाहरणों में कौन कौन आता है? पारा होता है, कैडमियम है, आर्सेनिक है, क्रोमियम है, थैलियम है और सीसा है, यानी लेड। भारी धातुओं के स्रोत की बात करें तो भारी धातुएँ पर्यावरण में प्राकृतिक तरीकों से या मानव निर्मित गतिविधियों द्वारा शामिल होती हैं। प्राकृतिक स्रोत में देखें तो देखिए इसमें भौगोलिक घटनाएँ जैसे कि ज्वालामुखी का विस्फोट, चट्टानों का अपक्षय आदि शामिल है और नदियों के प्रवाह के कारण ये जो है झीलों और महासागरों में उनके जो जल है झीलों महासागरों का उनमें मिल जाते हैं। मानव जनित स्रोत की बात करें तो धातुओं का खनन करना, विनिर्माण करना, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गए, घरेलू अपशिष्ट हो गए, कृषि अपमार्जक हो गए, उर्वरक उत्पादन जैसी मानव गतिविधियों के माध्यम से इन्हें जल में प्रवाहित किया जाता है। तो इस तरह से पहला स्टेटमेंट गलत हो जाता है, केवल लिखा था वहाँ पर और मानव निर्मित ज़्यादा हो रहा है। देखिए मानव पर भारी धातुओं का अगर प्रभाव देखें हम तो कुछ आवश्यक भारी धातुएँ जैसे कि कोबाल्ट, तांबा, जस्ता, मैग्नीज की बात करें तो ये मानव शरीर के लिए आवश्यक होती हैं, लेकिन इनकी अगर अधिकता हो जाए ना तो वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है, वो होती ही है। देखिए पीने के पानी में पाई जाने वाली कुछ भारी धातुएँ जैसे कि पारा, सीसा हो गया, लेड, ठीक है, पारा हो गया, आर्सेनिक हो गया, कैडमियम हो गया, ये हमारे शरीर पर कोई भी लाभकारी प्रभाव नहीं डालते, बल्कि शरीर में इन धातुओं का संचय अगर हो गया तो गंभीर समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं, ठीक है, शरीर की। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। दो स्टेटमेंट के साथ एक और प्रश्न आ जाता है। पेरियार नदी पश्चिमी घाट की शिवगिरी पहाड़ियों से निकलती है और चेरुथोनी और पेरिंज कुट्टी पेरियार की सहायक नदियां हैं। देखिए भरत पूजा आपने सुना होगा, ठीक है, ये कौन से अजीब नाम आ गए तो, और इसी तरह से करती है यूपीएससी भी, ऐसे निकाल के लाती है ट्रिब्यूटरी को कि लगेगा कि इसकी हैं किसी और की हैं, इसी की हैं फिलहाल ये दोनों की दोनों। और केरल की पेरियार वेस्टर्न घाट की शिवगिरी पहाड़ियों से ही निकलती है। दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका आंसर। तो पेरियार नदी की जो लंबाई है 244 किलोमीटर है और ये केरल राज्य की सबसे लंबी नदी है। इसे लाइफ लाइन ऑफ केरल, ठीक है, केरल की जीवन रेखा के रूप में भी जाना जाता है क्योंकि यह केरल राज्य की बारहमासी नदियों में से एक है। यह बारहमासी नदी प्रणाली है जो पूरे साल अपने प्रवाह के कुछ हिस्सों में निरंतर बहती रहती है। पेरियार नदी वेस्टर्न घाट की शिवगिरी हिल से निकलती है और यह जो है पेरियार नेशनल पार्क से होकर बहती है। पेरियार की मुख्य सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? मुथिर पूजा, मुल्लायार, ठीक है, चेरुथोनी और पेरिंज कुट्टी।
तो यूपीएससी के फेवरेट हैं इस तरह के स्टेटमेंट, ठीक है, कि इस नदी के संदर्भ में विचार करो कि ये इस नेशनल पार्क से होकर बहती है, ठीक है, या बारहमासी है, इसकी जगह लिख देते मौसमी है तो गलत हो जाता है स्टेटमेंट, ठीक है। वेस्टर्न घाट की जगह पूर्वी घाट से निकाल देते तो गलत हो जाता है स्टेटमेंट, ठीक है। इनमें से कोई ऊपर नीचे कर देते, किसी और की सहायक नदी डाल देते, नर्मदा की डाल देते तो गलत हो जाता है स्टेटमेंट, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, इनकी प्रैक्टिस कम से कम एक बार तो कर ही लेना। इस पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज़ की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर टेस्ट नंबर वन से लेकर ये जो टेस्ट है, कौन सा टेस्ट है ये, ये है प्रैक्टिस सेट नंबर 95 तक पहुँच सकते हो। 295 तक की तो यूपी PCS में चल रही है सीरीज़, ठीक है।